तो हेलो दोस्तों, आज के डिफेंस वीडियो में जो अपडेट देने जा रहा हूँ उसको लेकर भारतीय मीडिया में, ट्विटर में, इंस्टाग्राम में, उसके अलावा पाकिस्तान न्यूज़ में भी बहुत ही ज़्यादा चर्चा हो रही है कि क्या रशिया पाकिस्तान को Su-35 देने जा रहा है। उसी को लेकर हम वीडियो में अपडेट देने वाले हैं। नए हो तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कॉमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत लिखा ना भूलें। तो आज का डिफेंस वीडियो शुरू करते हैं। तो जो रशिया का Su-35 है वो अपनी कैटेगरी में सबसे बेस्ट फाइटर प्लेन है। डॉग फाइट हो या मनूवरेबिलिटी, उसमें सबसे best performance Su-35 देता है। उसके अलावा जो हमारा राफेल है उसको कड़ी टक्कर Su-35 ही दे सकता है जो रशिया का है। अगर रशिया को किसी भी देश के साथ जंग होती है तो रशियन एयरफोर्स सबसे पहला जो अपना Su-35 है उसको ही आगे करेंगी। उसके अलावा पाकिस्तान पिछले चार सालों से ट्राई कर रहा था कि रशिया से Su-35 Pakistan को मिल जाए। तो पाकिस्तान रशिया से Su-35 खरीदने क्यों जा रहा है? तो इसकी सबसे बड़ी वजह है कि रफाल है। अभी पाकिस्तान के पास कोई भी ऐसा फाइटर प्लेन नहीं है जो राफेल की टक्कर दे सके। अगर पाकिस्तान को Su-35 मिल जाता है तो वो राफेल को टक्कर दे सकता है। उसके अलावा दूसरी सबसे बड़ी वजह है कि जो उनका सीपेक है उसके प्रोटेक्शन के लिए जो Su-35 है वो एक ही राउंड में उसका पूरी विजिट करके वापस आ सकता है। अभी फिलहाल जो पाकिस्तान के फाइटर प्लेन है वो एक बार में ही पूरे सीपेक को विजिट नहीं कर सकते। अगर पाकिस्तान को रशिया Su-35 देने के लिए राजी हो जाता है तो पाकिस्तान कहीं से भी भीख मांगकर रशिया के जो Su-35 है उसके पैसे चुका देगा, क्योंकि पाकिस्तान के खुद के पास खाने के लिए पैसे नहीं होंगे, पर हथियार खरीदने के लिए तो वो कहीं से भी भीख मांग के लेके आ सकता है। उसके अलावा इंडिया का भी रशिया के ऊपर बहुत ही ज़्यादा प्रेशर है, क्योंकि अगर ये डील साइन होती है तो पाकिस्तान 16 से लेकर 18 फाइटर प्लेन खरीदेगा। तो इस डील की प्राइस रहने वाली है ढाई से लेकर तीन बिलियन। पर जो रशिया है वो इंडिया से पर ईयर पाँच से लेकर आठ बिलियन तक पैसे कमाता है। तो ये पाकिस्तान को अगर वो अपने Su-35 देता है तो इंडिया इस चीज़ से बहुत ही ज़्यादा नाराज़ हो सकता है। उसके अलावा भले ही भारत रशिया से कम हथियार खरीद रहा हो, पर जो भारत की इंडियन आर्मी, नेवी हो या एयरफोर्स हो, उसमें सत्तर परसेंट जो हथियार है वो रशियन मेड है। उनके स्पेयर पार्ट सप्लाई करके ही रशिया मोटा मुनाफा कमा रहा है। अगर रशिया पाकिस्तान को Su-35 supply करता है तो भारत और रशिया के रिलेशन बहुत ही ज़्यादा बिगड़ सकते हैं और जो रशिया से भारत हथियार खरीदता है वो ही टोटल शिफ्ट हो जाएगा अमेरिका और जो वेस्टर्न कंट्री है उनके पास भारत हथियार लेना चालू कर देगा। तो इस चीज़ का बहुत ही ज़्यादा नुकसान रशिया का हो सकता है। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए रशिया पाकिस्तान के साथ कोई भी बड़ी डिफेंस डील साइन नहीं कर सकता। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो please subscribe my channel. Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में।